हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 16 नवंबर और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 16 नवंबर 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आएगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना। चलिए सबसे पहले कल का रिवीजन करते हैं। कल हम लोगों ने पढ़ा था कि 14 नवंबर को बाल दिवस मनाया जाता है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की जयंती पर, जो कि भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। और अभी आइसलैंड में 14 घंटों में 800 से ज़्यादा बार भूकंप आए। इसके बाद यहाँ पर इमरजेंसी की घोषणा कर दी गई। अभी आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा आईना डैशबोर्ड फॉर सिटीज़ नाम से एक पोर्टल लॉन्च किया गया है। इसके अलावा उत्तराखंड ने 15 से अधिक उत्पादों को जीआई टैग प्राप्त किया है। एशिया प्रशांत एयरलाइंस ने 5% हरित ईंधन की खपत को 2030 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है। और वहीं सिडबी और जोकाटा ने एमएसएमई आर्थिक गतिविधि सूचकांक संपूर्ण पेश किया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने दीपोत्सव में घरों से दिए जलाने के लिए होली अयोध्या ऐप लॉन्च किया है। और अभी हाल ही में हुई नीलामी में पाब्लो पिकासो की एक विमेन विद ए वॉच नाम की जो पेंटिंग है एक सौ उनतालीस मिलियन डॉलर में बिकी है। प्रौद्योगिकी क्षेत्र में यानी टेक्नोलॉजी क्षेत्र में उनके अपार योगदान के कारण IIT India life time achievement award से सम्मानित किया गया क्रिस गोपाल कृष्णन को, जो कि इन्फोसिस के को फाउंडर हैं। बैलसवा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला ये नई दिल्ली में शुरू हुआ है। ये टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है क्विकली रिवीजन। अब बात करेंगे हम लोग आज की वीडियो की, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं इसकी क्विज और पीडीएफ आप हमारे एप्लीकेशन से बिल्कुल फ्री में प्राप्त कर सकते हो। तो MJT ऐप आप गूगल प्ले स्टोर से जाकर के डाउनलोड करिए। चलिए बात करेंगे आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कहां पर इस्लामी अरब शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया? तो दोस्तों ये आयोजित हुआ रियाद में। रियाद पड़ता है सऊदी अरेबिया में। तो रियाद सऊदी अरब की राजधानी है, वहीं पर अभी ये इस्लामी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है। इस्लामी शिखर सम्मेलन का दोस्तों ये मकसद था कि इजराइल में जो गाजा और इजराइल का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसके खिलाफ प्रस्ताव पेश करना। तो अभी 11 नवंबर को ये सम्मेलन हुआ, इस्लामिक अरब समिट, इसमें इस्लामिक कंट्रीज शामिल हुई थी। अल्जीरिया ने इसराइल के साथ सभी संबंधों को ख़त्म करने के लिए एक मांग प्रस्ताव पेश किया। हालांकि इसके विरोध में भी बहुत सारे देश आए, जैसे Saudi Arab, UAE, Jordan, Egypt, Bahrain, Sudan, Morocco, Mauritania, Djibouti. ये सब ने इसके विरोध में अपनी राय रखी कि नहीं, हम इसराइल के साथ अपने सारे संबंध को नहीं समाप्त कर सकते हैं। बाकी जो देश हैं वो लोग सपोर्ट में भी थे कुछ देश। अच्छा, ये जो है जो इसराइल और गाजा का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, जिसके पीछे तो मैंने आपको एक वीडियो भी दी हुई है कि कैसे क्या कारण रहे जो जिस वजह से ये चल रहा है।
तो उस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से मुस्लिम देशों में भी जो इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन है ना, वो भी देश दो धुरी में बैठ गया है, मतलब उनकी आपस में ही सहमति नहीं बन पा रही। यहाँ पर देखो, एक देश ये कहता है कि इसराइल के साथ सभी संबंधों को हमें खत्म कर देना चाहिए, जबकि बाकी के कुछ देश जो हैं, लगभग सात देश ऐसे हैं, वो कहे नहीं, हमें टू स्टेट सॉल्यूशन की तरफ बढ़ना चाहिए और हमें इसराइल को भी रिकॉग्नाइजेशन देनी चाहिए। तो इसीलिए अभी ये चल रहा है। फिलहाल एक चीज़ और जो खास हुआ वो ये हुआ कि इस समिट में ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी भी आए थे। पहली बार आज तक के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि ईरान का कोई राष्ट्रपति सऊदी अरब में गया हो, क्योंकि ईरान और सऊदी अरब में सिया सुन्नी वाला विवाद है और बहुत पुराने दुश्मन हैं दोनों। तो यहाँ पर पहली बार ऐसा हुआ कि वो अपनी पर्सनल दुश्मनी भुला करके यहाँ पर ये आए हुए थे। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखने को मिली। फिलहाल आपसे पूछा जाएगा इस्लामी अरब शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ, तो आप बताएंगे रियाद में, सऊदी अरब में। आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री ने व्यापारी किसानों के एकाधिकार को तोड़ने के लिए कौन सी योजना शुरू की? तो अभी हाल ही में पीएम मोदी जी ने पीएम किसान भाई योजना शुरू की है। पीएम किसान भाई योजना ये जो व्यापारी किसान हैं उनके एकाधिकार या कहें मोनोपोली को खत्म करने के लिए ये योजना शुरू की गई है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो व्यापारी होते हैं ना, कभी-कभी किसानों को प्रताड़ित करने के लिए अपने दाम पर खरीदते हैं उनके अनाजों को और बहुत कम दाम उनको देते हैं। तो इससे क्या होता है, किसानों को लॉस हो जाता है। किसानों को बहुत लॉस होता है, बहुत नुकसान होता है, क्योंकि अगर वो नहीं बेचेंगे तो उनकी फसल ख़राब हो जाएगी और बेचेंगे तो उनको बहुत ज़्यादा दाम नहीं मिल रहा है, क्योंकि व्यापारी की मोनोपोली है, बेचोगे कहाँ पर। इसको ख़त्म करने के लिए यहाँ पर एक योजना शुरू की गई है, पीएम किसान भाई भंडारण प्रोत्साहन योजना। तो भंडारण प्रोत्साहन योजना के तहत क्या होगा कि फसल की कीमतें निर्धारित करने में व्यापारियों का एकाधिकार यानी मोनोपोली खत्म हो जाएगी, किसानों को उनकी उपज पर ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल मिल सकेगा और उनको उचित मूल्य मिल पाएगा। तो अभी 170 करोड़ लागत वाली ये योजना शुरू की गई है। ये योजना अभी पायलट प्रोजेक्ट के तहत सात राज्यों में लॉन्च की गई है। तीन वर्षों के लिए इसी फाइनेंशियल ईयर से अभी सात राज्यों में पायलट प्रोजेक्ट के आधार पर शुरू किया जाए। पायलट क्या है? पायलट मतलब समझो कि जब भी कोई प्रोजेक्ट या जो भी कोई बड़ी योजना लॉन्च करनी होती है तो एक छोटा सा हम लोग ट्रायल करते हैं। वो जो छोटा सा ट्रायल होता है उसे कहते हैं पायलट प्रोजेक्ट। ठीक है, चलो, तो भारत सरकार ने ये शुरू की है, यानी केंद्र सरकार की योजना है। तो पिछले दिनों में जो केंद्र सरकार की योजनाएं रही थी चर्चे में, उनको हम लोग देख लेते हैं, रिकॉल कर लेते हैं। जैसे अमृत भारत स्टेशन योजना आई थी, जिसमें तेरह सौ नौ स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जा रहा है। पीएम श्री योजना शुरू की गई थी, जिसके तहत 6207 स्कूलों की का एक न्यू एजुकेशन पॉलिसी के मॉडल पर नए स्कूल स्थापित किए जा रहे हैं। मिष्टी और अमृत धरोहर योजना आई थी आर्द्र भूमि और मैंग्रोव क्षेत्र को पुनर्जीवित करने के लिए।
अटल वयो अभ्युदय योजना यानी अव्यय योजना आई थी बुजुर्गों को सशक्त बनाने के लिए। विवाद से विश्वास योजना एमएसएमई की जब्त की गई राशि को वापस करने के लिए। पोषण भी पढ़ाई भी योजना आई थी जो प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा को मजबूत करने के लिए थी। और पीएम विश्वकर्मा योजना कामगिरों और शिल्पकारों को आर्थिक रूप से समर्थन देने के लिए शुरू की गई है अभी। पीएम किसान योजना के लिए एआई चैटबॉट भी अभी लॉन्च किया है भारत सरकार ने। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस राज्य ने 15 नवंबर को अपना स्थापना दिवस मनाया? तो दोस्तों 15 नवंबर को अपना राज्य स्थापना दिवस मनाता है झारखंड। 15 नवंबर को सन 2000 को झारखंड बिहार से अलग हुआ था। जब ये बिहार से अलग हुआ था तब बना था 28वां भारतीय राज्य, यानी बिहार से अलग हुआ 28वें राज्य के रूप में झारखंड। तो ये चूंकि 15 नवंबर को अलग हुआ था इसीलिए 15 नवंबर को झारखंड स्थापना दिवस मनाया जाता है। अच्छा, ये 15 नवंबर को ही क्यों अलग किया गया, इसके पीछे भी एक स्टोरी है। स्टोरी ये है कि 15 नवंबर को भगवान बिरसा मुंडा जी की जयंती होती है, जो आदिवासियों के भगवान माने जाते हैं। बिरसा मुंडा जी एक बहुत ही फेमस स्वतंत्रता सेनानी थे, आदिवासी नेता थे। तो इनकी जयंती के अवसर पर ये अलग किया गया राज्य और ये स्थापना दिवस भी मनाया जाता है। अच्छा, इन्हीं की जयंती के अवसर पर भारत में एक और दिवस मनाया जाता है। क्या कोई कमेंट करके अभी बता सकता है मुझे कि बिरसा मुंडा की जयंती पर कौन सा दिवस मनाया जाता है भारत में? चलिए अभी मैं आगे बताऊंगा आपको, लेकिन तब तक आप कमेंट करके मुझे बताइए। फिलहाल राज्यों के स्थापना दिवस की बात करें तो अभी इसी महीने में बहुत सारे राज्य स्थापना दिवस आ गए। जैसे शुरुआत मैंने आपको बताया था कि 7 राज्य और 2 केंद्र शासित प्रदेश का राज्य स्थापना दिवस 1 नवंबर को पड़ जाता है। इसके अलावा सन 2000 में ही 3 राज्य अलग हुए थे। 1 नवंबर को छत्तीसगढ़ अलग हुआ था मध्य प्रदेश से, उसके बाद 9 नवंबर को उत्तराखंड अलग हुआ उत्तर प्रदेश से, और उसके बाद 15 नवंबर को झारखंड अलग होता है बिहार से। तो ये सन 2000 में 3 राज्य अलग हुए थे, वो भी तीनों नवंबर महीने में ही। ठीक है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, झारखंड के बारे में जानते हैं। झारखंड देखोगे अगर मैप में तो यहाँ पर आपको मिलेगा बिहार से ये सटा हुआ झारखंड। झारखंड अपना बॉर्डर बिहार से भी शेयर करता है, उत्तर प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से, उड़ीसा से और वेस्ट बंगाल से। झारखंड के जो सीएम हैं वो हैं हेमंत सोरेन जी, ये झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी से हैं। गवर्नर हैं सीपी राधाकृष्णन। यहाँ पर हजारीबाग लेक है, राजा तालाब है, तोपचांची झील है, बेतला नेशनल पार्क है, पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य है, पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य भी पूछा जाता है, बेतला भी पूछा जाता है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। हजारीबाग राष्ट्रीय उद्यान भी है। संथाल, झूमर, पाइका, फगुआ, छाऊ, भजा, सरहुल ये यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य हैं। सरहुल बहुत ज़्यादा फेमस है, ये पूछा जाएगा आपसे। क्लियर है जी। रांची इसकी राजधानी है, कैपिटल है, और रांची इकलौता ऐसा राज्य की राजधानी है जिसके ऊपर से कर्क रेखा गुजरती है। आपसे पूछा जाएगा कर्क रेखा भारत के किस राज्य की राजधानी से होकर गुजरती है, तो आप बताओगे झारखंड की राजधानी रांची से होकर गुजरती है। क्लियर है ना। आगे बढ़ते हैं। अगला है, भारत सरकार ने किफ़ायती गेहूं के आटे के लिए कौन सी पहल शुरू की? तो भारत सरकार ने अभी भारत आटा पहल शुरू की है।
भारत आटा पहल के तहत किफ़ायती दरों पर आटा प्रोवाइड किया जाएगा। अच्छा, इसमें आटा के साथ साथ दाल और प्याज भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं। आप देख रहे होगे आजकल, अगर आपके शहर में पहुंच गया होगा तो ठीक है, नहीं तो आने वाले एक दो दिनों में आप देखोगे कि कुछ गाड़ियां आ रही हैं, वो गाड़ियां खड़ी होती हैं और एक जगह पर, और वहाँ पर प्याज या आटा या दाल बेचा जा रहा है बहुत ही कम दाम पे, और भीड़ लगी हुई होगी। तो वो वही है, भारत सरकार ने ये पहल शुरू की हुई है, भारत आटा पहल। तो भारत आटा जो है ये आटे के लिए है, गेहूं के आटे के लिए है। ये सत्ताईस दशमलव पाँच रुपये प्रति किलोग्राम की दर से आटा प्रोवाइड करेंगे, जो कि बहुत सस्ता है अगर मार्केट में देखा जाए एक अच्छे आटे के दाम के रूप में। तो 800 मोबाइल वैन और 2000 से ज़्यादा दुकानों के माध्यम से ये बेचा जा रहा है पूरे देश भर में। ये कहाँ से बेचा, बेचा जा रहा है, कहाँ से सरकार ला रही है? तो देखो, अपने पास ना बहुत ज़्यादा भंडारण है, केंद्रीय भंडारण के माध्यम से दिया जा रहा है। अपने पास इतना अनाज है, इतना अनाज है कि 142 करोड़ की जनता है ना, 142 करोड़ की जनता अगर एक साल तक कोई उत्पादन ना करे तो भी भारत सरकार एक साल तक उसे खाना खिला सकती है। इतना ज़्यादा भंडारण है। एक टाइम था 1960 के दशक में, 1960 से 70 के दशक में, जब बहुत ज़्यादा हम लोग भुखमरी की कगार पर आ गए थे युद्ध के बाद भी। लेकिन जब उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में जब हरित क्रांति आई स्वामीनाथन जी की वजह से, उसके बाद से तो भारत ने पीछे मुड़कर कभी देखा ही नहीं। और आज ऐसी स्थिति है कि अपने पास इतना भंडारण है कि हम लोग दुनिया भर के देशों को बेच भी रहे हैं, साथ ही साथ अपने पास एक साल का स्टोरेज भी है। तो ये उसी से दिया जा रहा है। 800 मोबाइल वैन और 2000 से अधिक दुकानों के माध्यम से बेचा जा रहा है बहुत ही किफ़ायती दरों में आटा, प्याज और दालें। क्लियर? तो अभी पीयूष गोयल जी, जो कि केंद्रीय खाद्य एवं उपभोक्ता मामलों के मंत्री हैं, इन्होंने कर्तव्य पथ पर भारत आटा की 100 मोबाइल वैन को हरी झंडी दिखाई है। मोबाइल वैन मतलब कि चलता फिरता वाहन, जो मैं अभी बताया आपको कि बाजारों वगैरह में जा जाकर खड़े होकर के बेचेंगे वो लोग। भारत किस देश से इग्ला एस एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइलें खरीदने की योजना बना रहा है? तो भारत दोस्तों ये रूस से खरीदने जा रहा है इग्ला एस एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइलें। इग्ला एस एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइलें कुछ इस प्रकार से होंगी और ये कोई जो सैनिक है, जो सोल्जर है, वो अपने कंधे पर रख करके, कंधे पर रख करके इसे फायर कर सकता है। और ये एंटी एयरक्राफ्ट है, मतलब कोई अगर एयरक्राफ्ट उड़ रहा है ना तो उसको डिस्ट्रॉय करना होगा तो उसके लिए ये यूज में आएगा। यहाँ पर ये तो एक तो बहुत किफ़ायती होता है, मतलब कोई भी एक सेना का जवान जो है इसे अपने कंधे पर रख करके फायर कर सकता है और महंगी से महंगी जहाज़ जो है या एयरक्राफ्ट जो है उसको गिरा सकता है। अक्सर देखते हुए आप जब आतंकवादी संगठनों के बीच में जब कोई ऑपरेशंस होता है तो आतंकवादी संगठन का ये बहुत ज़्यादा फेमस हथियार माना जाता है, मतलब वो लोग इसको अमूमन लेकर के घूमते रहते हैं क्योंकि उनके पास उतना पैसा तो है नहीं कि वो एयरक्राफ्ट अपना लेकर चलाएंगे।
तो फिलहाल इग्ला एस जो है हाथ से पकड़ी जाने वाली विमान भेदी मिसाइलें हैं और इसको ना सिर्फ भारत खरीदेगा रूस से, बल्कि भारत कोशिश करेगा कि भारत में इसका उत्पादन भी करे। ठीक वैसे ही जैसे हम लोगों ने ए के ए के two zero seven assault rifles जो है हम लोग अमेठी गन फैक्ट्री में इसको उत्पादित कर रहे हैं, रसिया से ही हम लोगों ने लिया था। तो ऐसे ही इसको भी हम लोग खरीदेंगे, कुछ तो दे देंगे अपने सेना के जवानों को और कुछ ले लेंगे हम लोग बनाने के लिए और दोबारा से इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग होने लगेगी। अच्छा, ऐसा नहीं है कि अपने पास है नहीं अभी, सेना, नौसेना और इंडियन एयरफोर्स ये सब अभी यूज़ भी कर रही हैं इसको, इग्ला ह्यूमन पोर्टेबल मिसाइल, ठीक है। अच्छा, अभी कुछ दिन पहले याद होगा एस फोर हंड्रेड के बारे में मैंने आपको बताया था कि इसका नाम बदल करके सुदर्शन कर दिया गया है, सुदर्शन। एस फोर हंड्रेड ये, ये भी एंटी मिसाइल सिस्टम है, ये एयर डिफेंस सिस्टम है, लेकिन इसकी रेंज 400 किलोमीटर की होती है। 400 किलोमीटर की रेंज में अगर कोई भी मिसाइल, कोई भी एयरक्राफ्ट एयर अटैक हो रहा होगा भारत को, तब भारत उसे हवा में ही मार गिराएगा। तो एस फोर हंड्रेड मिसाइल भी हम लोगों ने रसिया से खरीदा था। इसके अलावा रसिया से हम लोग सुखोई थर्टी एम के आई भी हम लोग खरीदे हैं और यूज़ भी कर रहे हैं आज के टाइम पर। MiG twenty one, MiG twenty nine, ये सभी भी हम लोग एयरक्राफ्ट रसिया से ही लिए हुए हैं। मिग ट्वेंटी वन की अभी विदाई की गई। तो ओवरऑल हम लोग रसिया से बहुत सारी चीज़ें लिए हुए हैं। रसिया से अपने डिफेंस इक्विपमेंट में आ, समझ लो आज के टाइम पर तो लगभग 60 से 70% हिस्सा रसियन वेपन है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से स्काई डाइव करने वाली पहली महिला कौन बनी? ये बन गई हैं दोस्तों शीतल महाजन। शीतल महाजन का नाम शायद आपने ज़रूर सुना हो। शीतल महाजन बहुत ही फेमस ये पर्वतारोही हैं और स्काई डाइविंग डाइविंग करती हैं। तो इन्होंने अभी एक नया रिकॉर्ड बनाया हुआ है। इन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ करके 21,500 फीट से स्काई डाइव किया, मतलब उतनी ऊंचाई से ये स्काई डाइविंग के थ्रू नीचे उतरी। काला पत्थर चोटी पर उतरी ये, 17,440 की फीट की ऊंचाई पर था ये। बहुत ही फेमस स्काई डाइवर हैं भारत की। इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। सन 2001 में भारत का चौथा नागरिक सम्मान पद्मश्री इनको दिया गया था, शीतल महाजन। आगे, हाल ही में 50 ओडीआई शतक बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? तो दोस्तों विराट कोहली दुनिया के सबसे ज़्यादा ओडीआई क्रिकेट शतक बनाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। इन्होंने अभी सचिन तेंदुलकर जी का रिकॉर्ड तोड़ा है, जिनके नाम उनचास ओडीआई शतक थे। ओडीआई विश्व कप के एक संस्करण में सबसे ज़्यादा रन बनाने का भी रिकॉर्ड इन्होंने कल बना दिया। न्यूजीलैंड के खिलाफ कल सेमीफाइनल मैच था और ज़बरदस्त मैच था। अच्छा, <laughs> मैंने मुझे याद कर याद करके हंसी आ रही थी। उस दिन मैंने एक छोटा सा लॉजिक दिया था, बस ऐसे ही, कि 2019 में क्या हुआ था कि चंद्रयान टू थोड़ा सा फेल हो गया था, थोड़ा सा सही तरीके से लैंड नहीं कर पाया था। और उसी समय उसी महीने में एक और घटना हुई थी कि भारत जो है एम एस धोनी का रनआउट देखा, थोड़ा सा ही बच गया था और उसके बाद भारत न्यूजीलैंड से हार गया था सेमीफाइनल। इस बार चंद्रयान थ्री भी अच्छे तरीके से लैंड किया और जो हम लोगों ने गेस किया था कि न्यूजीलैंड से हो सकता है भारत भी मैच जीत जाए, हुआ भी वही, तो जीत गया भारत। फिलहाल दोनों ही अच्छी खबर है, चंद्रयान के लिए भी और इसके लिए भी। टॉपिक पर आते हैं, कल बहुत ही ज़बरदस्त मैच हुआ। मोहम्मद शमी अहमद, इन्होंने तो मतलब दिल ही जीत लिया, पूरे देशवासियों का दिल जीत लिया। मोहम्मद शमी अहमद ने एक ही मैच में सात विकेट लिए हैं। कल इनके बारे में हम लोग बात किए करेंगे अच्छे तरीके से, कल इनका क्वेश्चन लिया जाएगा। तो सात विकेट लेकर के उन्होंने तो पूरा रेड़ ही तोड़ दी। इधर भारत ने स्कोर अच्छा खासा खड़ा ही कर दिया था। 700 रन प्लस बनाने वाले भी बल्लेबाज बन गए हैं ओडीआई वर्ल्ड कप में विराट कोहली, ये भी अपने आप में एक रिकॉर्ड है। तो दो रिकॉर्ड विराट कोहली के नाम, एक रिकॉर्ड मोहम्मद शमी अहमद के नाम और भारत के नाम भी। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 में परनीत कौर ने कौन सा पदक जीता? तो अभी एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप चल रही थी बैंकॉक में, बैंकॉक थाईलैंड में, तो वहां पर परनीत कौर ने जीता है गोल्ड मेडल। इन्होंने अभी हाल ही में कंपाउंड इवेंट में, महिलाओं की कंपाउंड तीरंदाजी स्पर्धा में इन्होंने ज्योति सुरेखा को हराया। ज्योति सुरेखा वेन्नम ये भी भारतीय हैं और ये भी बहुत ही फेमस तीरंदाज हैं भारत की, बहुत ही अनुभवी भी हैं। तो इनको इन्होंने हरा करके गोल्ड मेडल जीता है। थाईलैंड के बैंकॉक में हुआ था। भारत ने सात पदक जीते हैं टोटल। सात में से छः पदक जो हैं ये तो नॉन ओलंपिक कंपाउंड तीरंदाजी स्पर्धाओं में आए हैं, एक आया है ओलंपिक कंपाउंड तीरंदाजी स्पर्धा में। क्लियर है? चलिए, तो परनीत कौर का नाम आप याद रखेंगे। आगे, हाल ही में जनजातीय गौरव दिवस पर प्रधानमंत्री मोदी द्वारा निम्न में से किसका शुभारंभ किया गया? जनजातीय गौरव दिवस, यही क्वेश्चन जो मैंने अभी आपसे पूछा था। पंद्रह नवंबर को बिरसा मुंडा जी की जयंती के अवसर पर कौन सा दिवस मनाया जाता है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन चुका है। तो मनाया जाता है जनजातीय गौरव दिवस। तो इस अवसर पर पीएम मोदी द्वारा अभी हाल में पीएम पीवीटीजी मिशन और भारत संकल्प यात्रा दोनों का अनाउंसमेंट किया गया। उपरोक्त दोनों आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। एक एक करके जानते हैं। देखो, बिरसा मुंडा जी की जयंती है जिनके बारे में अभी हम लोगों ने जिक्र किया। ये सन 2000 में इन्हीं की जयंती के अवसर पर एक नया राज्य बना झारखंड, ठीक है, याद रखना। तो पीएम मोदी जी ने इसी अवसर पर पीएम पीवीटीजी मिशन शुरू किया है और विकसित भारत संकल्प यात्रा शुरू की है। विकसित भारत संकल्प यात्रा ये तो वही वाली पुरानी वाली यात्रा है, मतलब कि दो हज़ार सैंतालीस तक का अपना लक्ष्य है कि हम लोग विकसित भारत बन जाए। इसको समझते हैं पीएम पीवीटीजी मिशन क्या है। ये दोस्तों विशेष रूप से कमजोर जनजातीय जो समूह हैं, यानी पार्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं, उनसे संबंधित लगभग 28 लाख लोगों के व्यापक विकास को बढ़ावा देने के लिए शुरू किया गया है। इस मिशन का लक्ष्य है कि 18 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 22,000 से ज़्यादा दूर दराज के गांवों में रहने वाले जो 75 पीवीटीजी कम्युनिटी है उनकी आवश्यकताओं को पूरा किया जाए। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं।
हाल ही में किस कंपनी के संस्थापक सुब्रत राय का निधन हो गया? तो दोस्तों सहारा इंडिया परिवार के, सहारा ग्रुप के संस्थापक रहे सुब्रत राय का अभी हाल ही में निधन हो गया है। लगभग पचहत्तर वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ, बीमार भी चल रहे थे काफ़ी दिनों से, तो इनका निधन हो गया है। बिहार के अररिया में 1948 में इनका जन्म हुआ था। सहारा इंडिया का इन्होंने की नींव डाली, स्थापना की। मात्र 2000 की रुपए की पूंजी से शुरू किए थे और उसके बाद एक टाइम ऐसा था कि ना सिर्फ पूरे भारत में बल्कि बहुत सारे देशों में भी इनका ये वेंचर जो है फैला। बहुत सारे सेक्टर में इन्होंने अपने हाथ आजमाए, जैसे आज के टाइम पर टाटा चल रहा है, बाकी सब चीज़ें हैं, वैसे एक टाइम पर सहारा चल रहा था। हालांकि बहुत सारे धोखाधड़ी, बहुत सारे आरोप भी लगे, इसी कंपनी भी लगातार डूबनी शुरू हुई। 1990 के दशक में ये लखनऊ चले आए थे और लखनऊ को ही अपना हेडक्वार्टर बनाया। यहाँ पर भी बहुत सारी बिल्डिंग्स हैं सहारा का, सहारा इंडिया का। तो फिलहाल 1978 में स्थापित किया था गोरखपुर में इन्होंने और लखनऊ में इनका हेडक्वार्टर था सहारा इंडिया का, अभी भी है सहारा इंडिया का हेडक्वार्टर। सुब्रत राय ये संस्थापक थे, इनका अभी 14 नवंबर को निधन हो गया। क्लियर है? तो ये तो थे दोस्तों टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चन आज के दिन से। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कर दो। आज से क्लासेस वगैरह आपके कोर्सेज वगैरह में भी चलेंगे, तो आप सभी लोग जो लोग कोर्स लिए हो वो जुड़ जाओ, क्लासेज आज से होने वाली हैं। WhatsApp Channel हमारा JOIN कीजिए, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा और यहाँ पर भी आपको तरह तरह के अपडेट्स दिए जाते रहते हैं। MJT education का टेलीग्राम ग्रुप भी JOIN कीजिए, यहाँ पर पीडीएफ आपको मिलेगी। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे कि दीपोत्सव की शुरुआत अयोध्या में कब की गई थी? 2017 से की गई। दूसरा क्वेश्चन था, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने किसे अपना गृह मंत्री बनाया है? तो गृह मंत्री बनाया है जेम्स क्लेवरली को। इसके अलावा डेविड कैमरॉन को विदेश मंत्री बनाया गया है। वहीं सुएला ब्रेमन को ब्रेवरमैन को हटा दिया गया है। आज आपको क्या बताना है? आज आपको बताना है दिल्ली में हो रहे बयालीसवें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में निम्न में से किस राज्य को फोकस राज्य नहीं चुना गया है? नहीं चुना गया वो बताना है। दूसरा question, the discovery of India नामक पुस्तक किसने लिखी है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अब बताइएगा दोनों क्वेश्चन के बारे में जो भी पता होगा। इस वीडियो की क्विज और पीडीएफ आपको फ्री में मिलेगी हमारे एप्लीकेशन पर, तो MJT app Google Play Store पर जाकर के डाउनलोड कीजिए, वहां से आप इस वीडियो की क्विज और पीडीएफ प्राप्त कर पाओगे। Thank you so much, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।